Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, रीट शिक्षक भर्ती हेतु लेवल टू जिनके साइंस मैथ्स से जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैराथन टेस्ट लेकर आया हूं। पूरे 150 प्रश्न आपको सिलेबस के अनुसार मिलने वाले हैं। आपको इसकी पीडीएफ भी बिल्कुल मैं टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दूंगा। कल मैंने लेवल एक के 150 प्रश्न और लेवल दो एसएसटी के 150 प्रश्न दिए थे, तो बहुत सारे आपने क्वेश्चन भी किए हैं कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल मित्रों, मैं उनको समस्या बिल्कुल उनका समाधान जरूर करूंगा और साथ ही जिन प्रश्नों पर डाउट हो उनको क्लियर करने के साथ साथ आपको ऐसा लगता है कि भाई जो प्रश्नों का लेवल आपको लगा कि कम है तो बिल्कुल वो इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि इस तरह से भी क्वेश्चन बनते हैं, चाहे लेवल एक की बात हो जाए या लेवल दो एसएसटी की बात हो जाए या साइंस मैथ्स की बात हो जाए। तो साथियों देखिए, हम यहाँ पर साइकोलॉजी के पहले तीस क्वेश्चन देखेंगे, फिर हिंदी के तीस क्वेश्चन देखेंगे, फिर संस्कृत के तीस क्वेश्चन, उसके बाद में साइंस मैथ्स के प्रश्न नंबर इक्यानवे से लेकर के प्रश्न एक सौ पचास तक क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो बिल्कुल वीडियो को पूरा देखिएगा मित्रों, और जिस प्रश्न पर कंफ्यूजन हो उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के जाए। तो देखते हैं सबसे पहले साइकोलॉजी के प्रश्न। साइकोलॉजी के तीस क्वेश्चन देखेंगे। सबसे पहले भाग फर्स्ट है साइकोलॉजी का ये तीस क्वेश्चन। आपके प्रथम प्रश्न आएगा, थोड़ा थोड़ा टाइम भी मैं आपको देने वाला हूं एक एक क्वेश्चन में। लगभग अपना टारगेट रहेगा डेढ़ से दो घंटे के बीच में इस टेस्ट को पूरा कर देंगे मित्रों। तो प्रथम प्रश्न आता है इस मेगा टेस्ट का मित्रों, विकास के बारे में सही नहीं है। विकास संचयी होता है, विकास जोखिम भरा होता है, विकास पूर्वानुमेय नहीं होता है और विकास एकीकृत होता है। तो कौन सा कथन विकास के बारे में सही नहीं है यह आपको बताना है मित्रों। राइट आंसर है विकास पूर्वानुमेय नहीं होता। ऐसा ये जो कथन है ये विकास के बारे में सही नहीं है। बाकी तीनों कथन सही है, इसलिए आपका तीसरा विकल्प सही रहेगा कि विकास पूर्वानुमेय नहीं होता है। विकास पूर्व विकास में पूर्वानुमान लगा सकते हैं साथियों। तीसरा विकल्प आपका इसमें सही है प्रश्न नंबर एक में। नेक्स्ट दूसरा प्रश्न देखते हैं, आपका सेकंड प्रश्न है मित्रों, सुचिता हर पाठ को जल्दी सीख लेती है जबकि सुभीता ज़्यादा समय लेती है। तो इसका मतलब क्या है? रुचि में विभिन्नता है, सीखने की गति में विभिन्नता है, गामक विभिन्नता है या विचारों में विभिन्नता है। तो साथियों इसका राइट आंसर आपको देना है। इसका राइट आंसर क्या रहेगा?
मित्रों, इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा सीखने की गति में विभिन्नता। देखिए, सुचिता जल्दी सीख रही है और सुविता ज़्यादा टाइम ले रही है, तो इसको ही क्या कहा जाएगा? सीख, सीखने की गति में विभिन्नता है, दोनों अलग-अलग समय लेते हैं। दूसरा विकल्प इस प्रकार सही है आपका। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला कथन है, ब्लूम टेक्सोनोमी के भावात्मक पक्ष में ग्रहण करना, अनुक्रिया करना और अनुमूल्यन व्यवस्था व विशेषीकरण होती है। बाल केंद्रित शिक्षण व भयमुक्त सीसीई शिक्षा पर बल देगी। मूल्यांकन केवल गुणात्मक होता है और शिक्षण कला व विज्ञान दोनों है। तो मित्रों, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपका राइट आंसर रहेगा मूल्यांकन केवल गुणात्मक होता है। ये सत्य कथन नहीं है। ये कैसा कथन है? असत्य कथन है साथियों, क्योंकि मूल्यांकन सिर्फ गुणात्मक ही नहीं होता है, ये मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों चीजें इसमें आ जाती है। तीसरा विकल्प इसमें भी सही है मित्रों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार देखते हैं। लिंडग्रेन के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का नाभिकीय केंद्रीय क्षेत्र नहीं है। अधिगमकर्ता अधिगम, विषय वस्तु, अधिगम प्रक्रिया और अधिगम परिस्थिति। तो कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान का नाभिकीय केंद्रीय क्षेत्र नहीं है? राइट आंसर बताइए साथियों प्रश्न नंबर चार का। आपके चौथे प्रश्न में दूसरा विकल्प सही है। लिंडग्रेन ने विषय वस्तु को मनोविज्ञान का नाभिकीय केंद्रीय क्षेत्र नहीं माना है, बल्कि प्रथम, तीसरा और जो चौथा विकल्प है इनको नाभिकीय केंद्रीय क्षेत्र के अंतर्गत रखा है साथियों। तो सेकंड विकल्प आपका इसमें सही रहेगा प्रश्न चार में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पांच। मित्रों, पांचवा प्रश्न है, एक बच्चा अतीत की समान परिस्थिति में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नहीं, नहीं ये नहीं है, नहीं न्यू, ये थोड़ी मिसटाइपिंग है, नई स्थिति में भी समान अनुक्रिया करता है, यह किस नियम से संबंधित है? सीखने की प्रक्रिया का अभिवृत्ति नियम, सीखने का तत्परता का नियम, सीखने का सादृश्यता का नियम और सीखने का प्रभाव का नियम। तो साथियों देखिए, उसका जो पिछला अनुभव है उसके आधार पर वो नई परिस्थिति में अनुक्रिया कर रहा है, तो इसको कहा जाएगा सीखने का सादृश्यता का नियम। सादृश्यता के नियम में क्या होता है कि हम नई परिस्थिति में अपने पुराने अनुभव काम में लेते हैं। तीसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या पांच में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छह, गेने के अनुसार अधिगम का उच्च स्तर कौन सा है? श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक साहचर्य अधिगम, उद्दीपन अनुक्रिया माध्यम और समस्या समाधान अधिगम। तो मित्रों, रॉबर्ट एम गेने का सभी ने नाम सुन रखा होगा, जिन्होंने सीखने के आठ प्रकार बताए हैं। यहाँ पर उच्च स्तर की बात की जा रही है तो इसका उच्च स्तर है साथियों समस्या समाधान अधिगम। ये सबसे ज़्यादा बेस्ट इन्होंने माना है अधिगम का सर्वश्रेष्ठ प्रकार। चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या छह में। नेक्स्ट प्रश्न सात। मित्रों, सातवां क्वेश्चन है, सृजनात्मकता की पहचान के लिए गिलफोर्ड ने जिन परीक्षणों का निर्माण किया है उसके द्वारा सृजनात्मकता के विभिन्न गुणों का मापन करते हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प उन गुणों को अंकित करता है? पहला विकल्प है पूर्व चेतना, समानता, सर्वेक्षण और सूझ। दूसरा विकल्प है विस्तार, समानता, सूझ और निरंतरता। तीसरा विकल्प है मौलिक सूझ, सर्वेक्षण और विस्तार। और चौथा विकल्प है निरंतरता, लोचशीलता, मौलिकता और विस्तार। तो साथियों देखिए, सृजनात्मकता के बारे में जो गुण हैं, तो मुझे तो यहाँ पर जो ये चार विकल्प है इनमें सबसे बेस्ट विकल्प चौथा लग रहा है कि इसमें निरंतरता भी है, लोचशीलता भी है, मौलिकता भी है, विस्तार भी है। तो साथियों यहाँ पर आपका चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या सात में। ये इन्होंने गिलफोर्ड ने जो सृजनात्मकता के जो गुण हैं उनका उनके बारे में बताया है। चौथा विकल्प सही है प्रश्न सात में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ। मित्रों आठवां क्वेश्चन है, निर्मितवादी सीखने के सिद्धांतों के विषय में निम्न में से कौन सत्य नहीं है? पहला कथन है, शिक्षा के अपने स्वयं के ज्ञान एवं समझ का निर्माण करते हैं। मित्रों सेकंड विकल्प है, नवीन जानकारी का निर्माण पूर्व ज्ञान से किया जाता है। तीसरा विकल्प है, संपूर्ण प्रक्रिया में शिक्षण की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। और चौथा कथन है, सीखना एक सक्रिय एवं गतिशील प्रक्रिया है। तो साथियों जो निर्मितवादी जेरोम एस ब्रूनर का आपने नाम सुना होगा, जिन्होंने निर्मितवाद के बारे में बताया है, तो कौन सा कथन सत्य नहीं है साथियों? आठवें क्वेश्चन में आपका तीसरा विकल्प सही है। ये कथन निर्मितवाद के संबंध में सत्य नहीं है कि संपूर्ण प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। शिक्षक की भूमिका गलत है साथियों ये, तो देखिए तीसरा कथन ये गलत है। नेक्स्ट साथियों, प्रश्न नंबर नौ है, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है समायोजन का अभाव, निराशा, पीढ़ियों का अंतर और अवसरों की प्रतिकूलता। तो साथियों, इसका राइट आंसर जो है वो रहेगा अवसरों की प्रतिकूलता, कि किशोर के सामने जो अवसर आते हैं यदि वो उनके अनुकूल ना हो तो उनमें द्वंद्व उभरने लगता है। साथियों, चौथा विकल्प सही है प्रश्न संख्या नौ में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस देखेंगे। दसवां क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास की अवस्थाओं में वह व्यवस्था जिसमें बालक अनभिज्ञ होता है कि यद्यपि कोई वस्तु दिखाई नहीं दे रही फिर भी वह स्थिति में है, यह व्यवस्था कहलाती है। संवेदी ग्रामक अवस्था, प्राक संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियता अवस्था और मूर्त प्रयोगों का काल। तो साथियों, इसका राइट आंसर है संवेदी गामक अवस्था। संवेदी गामक अवस्था का मतलब ये है कि ये जीरो से दो वर्ष तक चलती है। तो इसमें शुरुआत में बच्चे, जो बच्चा होता है, जो शिशु होता है, उसको उसके सामने कोई वस्तु आती है और उसको अचानक से कहीं हम छुपा देते हैं तो सोचता है कि भाई वो जो वस्तु है उसका कहीं ना कहीं अस्तित्व तो जरूर है साथियों। तो इसका प्रथम विकल्प इस प्रकार सही रहेगा। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर ग्यारह, अभिवृद्धि शब्द का प्रयोग किया जाता है बालक के मानसिक विकास के लिए, बालक के सामाजिक विकास के लिए, बालक के शारीरिक विकास के लिए और बालक के मानसिक व शारीरिक विकास के लिए। तो साथियों, अभिवृद्धि का मतलब ये होता है कि जो बालक का शारीरिक विकास है वो कहलाती है अभिवृद्धि। तीसरा विकल्प इसमें सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह देखेंगे, मूल्यांकन किया जाना चाहिए, वह आवश्यक पर्यावरण को दूर रखता है, बच्चों की उपलब्धियों के स्तर का ज्ञान होता है, इसके परिणामों में शिक्षण को प्रभावी बनाया जाता है और शिक्षकों की उपलब्धि का पता लगता है। तो साथियों, मूल्यांकन क्यों किया जाना चाहिए, इसका आपको सही आंसर देना है। मित्रों, इसका राइट आंसर है इसके परिणामों में शिक्षण को प्रभावी बनाया जाता है। देखिए, मूल्यांकन करोगे तो उसके जो परिणाम आएंगे उस आधार पर आप अपने शिक्षण को अधिक प्रभावी बना सकते हो, इसलिए मूल्यांकन करना आवश्यक होता है। तीसरा विकल्प सही है साथियों इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह देखते हैं। तेरहवा क्वेश्चन है आपके, चिंतन के संबंध में गलत है। तो जो आपको लगता है कि यार ये चिंतन के बारे में गलत कथन है, उसको आपको टिक लगाना है उस पर कि ये दो प्रकार का होता है, स्वैली और यथार्थवादी।
मानसिक प्रतिमा तर्कना वह समस्या समाधान प्रक्रिया है। ये प्रतीकों का प्रयोग इसमें नहीं होता है या ज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित है। तो साथियों, चिंतन के बारे में कौन सा कथन गलत है? इसका राइट आंसर है कि इसमें प्रतीकों का प्रयोग नहीं होता है, ये कथन गलत है क्योंकि इसमें प्रतीकों का प्रयोग होता है साथियों। तीसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या तेरह में। देखिए, चिंतन के लिए भाषा जरूरी नहीं है लेकिन प्रतीक आवश्यक है, तो तीसरा विकल्प इस प्रकार सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या चौदह, किस मनोवैज्ञानिक ने व्यक्तित्व की संरचना के अंतर्गत गत्यात्मकता एवं स्थलाकृतिक पक्ष का अध्ययन किया? फ्रायड, लेविन व फ्रायड, स्मिथ व लेविन, लेनिन और इनमें से सभी। तो साथियों, किन्होंने व्यक्तित्व के दो प्रकार बताए, गत्यात्मकता एवं स्थलाकृतिक। प्रश्न नंबर चौदह में इसका सही आंसर है साथियों लेविन व फ्रायड ने ऐसा बताया है व्यक्तित्व के बारे में। दूसरा विकल्प इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या चौदह में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत किसी भी अध्यापक को निम्न में से किस कार्य के लिए लगाया जा सकता है? दस वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना में, आपदा राहत कार्य में, चुनाव संबंधित कार्य में और पल्स पोलियो कार्यक्रम में। तो इस क्वेश्चन में बड़ा ही लॉजिक है साथियों, लॉजिक समझ लीजिए या फिर यूं मान लीजिए कि मैंने इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया है। प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे, ये क्वेश्चन आ चुका है लेकिन इसमें मैंने थोड़ा चेंज किया है कि आरटी 2009 क्या कहती है कि आप अध्यापक को किन कार्यों में लगा सकते हो। तो अध्यापक को आप 10 वर्ष पश्चात होने वाली जनगणना में लगा सकते हो, आपदा राहत कार्य में लगा सकते हो, चुनाव संबंधी कार्य में लगा सकते हो। मतलब आपका प्रथम विकल्प सही है, दूसरा विकल्प सही है, तीसरा विकल्प सही है। आप उनको पल्स पोलियो कार्यक्रम में नहीं लगा सकते। और यहाँ क्या पूछा है, लगा सकते हो। प्रथम विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प, तीनों ही सही है इसमें, चौथा विकल्प गलत है। मित्रों प्रश्न नंबर सत्रह पे आते हैं। अब सत्रहवां क्वेश्चन है, कौन से अधिगम सिद्धांत में उद्दीपक उद्दीपक के मध्य साहचर्य स्थापित होता है? प्रेक्षणात्मक अधिगम, प्राचीन अनुबंधन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन और अव्यक्त अधिगम। तो उद्दीपक उद्दीपक के बीच में संबंध कहाँ पर होता है साथियों? उद्दीपक उद्दीपक के बीच में संबंध होता है प्राचीन अनुबंधन में। जैसे वहाँ भोजन भी उद्दीपक होता है, वहाँ घंटी भी उद्दीपक है, तो दोनों के बीच संबंध स्थापित हो जाता है। दूसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न सत्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह, सृजनात्मकता के संबंध में गलत है, कौन सा कथन गलत लग रहा है आपको? कि यह जन्मजात व अर्जित दोनों है, अपसारी चिंतन की प्रक्रिया है, प्रक्रिया में परिणाम दोनों है, अभिसारी चिंतन की प्रक्रिया है। तो साथियों देखिए, सृजनात्मकता ये तीनों तो सत्य है और ये अभिसारी चिंतन की प्रक्रिया है, ये क्या है? असत्य है। क्योंकि अभिसारी चिंतन का मतलब किससे लिया जाता है? बुद्धि से लिया जाता है साथियों, और अपसारी का मतलब किससे लिया जाता है? सृजनात्मकता से। अतः आपका यहाँ गलत कथन है चौथा विकल्प, और आंसर भी आपका चौथा ही रहेगा इसमें। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 देखेंगे। प्रश्न 19, एक शिक्षार्थी की बुद्धि लब्धि का ज्ञान एक शिक्षक के लिए उपयोगी है क्योंकि इससे शिक्षार्थी के शारीरिक संगठन का ज्ञान होता है, शिक्षार्थी के नैतिक चरित्र का पता लगाने के लिए शिक्षार्थी के शारीरिक विकृति का ज्ञान होता है और शिक्षण कार्य को सफल एवं प्रभावी बनाने में। तो साथियों, जो एक छात्र है उसकी बुद्धि लब्धि का ज्ञान शिक्षक को होना चाहिए ताकि जो शिक्षक है वो शिक्षण कार्य को सफल एवं प्रभावी बना सके, कि जो बालकों की बुद्धि है उसी के स्तर के आधार पर बालकों को वो पढ़ा सके। चौथा विकल्प आपका सही है इसमें। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 20, बीसवां क्वेश्चन है मित्रों, एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है आंखों के संपर्क के आधार पर, बुद्धि के आधार पर, भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर और गृह कार्य के आधार पर। तो साथियों, समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नता की बात पूछी है यहाँ पर। इस तीन चार शब्दों को ध्यान दे दीजिए इन तीन चार शब्दों पर, और फिर अपना उत्तर देना है आपको। तो मित्रों, समुदाय आधारित व्यक्तिगत व्यक्तिगत विभिन्नताओं को अध्यापक भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर समझ सकता है। देखिए, जो समुदाय में जो लोग रहते हैं वो अभिव्यक्ति जिस प्रकार की भाषा बोलेंगे, जिस प्रकार के विचार अभिव्यक्त करेंगे, इसके आधार पर ही व्यक्तिगत विभिन्नता आसानी से समझ में आ जाएगी। तो तीसरा विकल्प सही है इसमें, प्रश्न संख्या 20 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 21 देखेंगे। 21वां क्वेश्चन है, जेरोम एस ब्रूनर ने संज्ञानात्मक विकास की तीन महत्वपूर्ण अवस्थाओं की पहचान की है। निम्न में से इन अवस्थाओं के सही क्रम का चयन कीजिए। तो आपको एक क्रम में ये अवस्थाएं बतानी है ब्रूनर के अनुसार। प्रतीकात्मकता, इनएक्टिव और अनुप्रतीकात्मक, इनएक्टिव, अनुप्रतीकात्मक और प्रतीकात्मक, प्रतीकात्मक, अनुप्रतीकात्मक और इनएक्टिव और अनुप्रतीकात्मक, प्रतीकात्मक और इनएक्टिव। तो साथियों, प्रश्न नंबर 21 का सही आंसर देना है कि जेरोम एस ब्रूनर ने संज्ञानात्मक विकास की जो तीन अवस्थाएं बताई है वो एक निश्चित क्रम से कौन सी है साथियों।
तो इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा दूसरा विकल्प। सबसे पहले इन्होंने इनएक्टिव बताई, सेकंड अवस्था अनुप्रतीकात्मक और तीसरी अवस्था प्रतीकात्मक बताई है। तो आपका दूसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या 21 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 22 देखेंगे। बाईसवां क्वेश्चन है, सामान्य बालक प्राय किस आयु में बोलना सीख जाते हैं? 11 माह में, 16 माह में, 20 माह में और 24 माह में। तो मित्रों एक जो सामान्य बालक होता है वो लगभग 11 महीने में ही बोलना सीख जाता है। अतः आपका प्रथम विकल्प सही है प्रश्न संख्या 22 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 23 देखेंगे, किस अवस्था में बालक में परामर्श शिक्षण अत्यंत सक्रिय होता है? परामर्श शिक्षण मतलब वो दूसरों से परामर्श लेना पसंद करता है। बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, उत्तर बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था। तो साथियों राइट आंसर देना है इसका आपको। इसका राइट आंसर है किशोर अवस्था। किशोर अवस्था में जो छात्र होते हैं उनको परामर्श मिलना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो वो भटक भी सकते हैं, वो गलत लाइन पर भी जा सकते हैं साथियों। तो इसलिए उचित मार्गदर्शन उनको देना चाहिए। दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न सम, प्रश्न नंबर चौबीस देखते हैं। चौबीसवां क्वेश्चन है साथियों, क्रियात्मक अनुसंधान में क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण समस्या के कारणों पर आधारित होता है। क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण किसी उपयुक्त विवेक पर आधारित होता है। क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण इस प्रकार किया जाता है ताकि उनका सांख्यिकीय सत्यापन किया जा सके, या क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण ही नहीं किया जाता है साथियों। तो प्रश्न संख्या चौबीस का सही आंसर देना है आपको। आराम से सोचिए इस क्वेश्चन को मित्रों। इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा प्रथम विकल्प, कि जो क्रियात्मक उपकल्पनाओं का निर्माण किया जाता है वो जो समस्या के जो कारण है उनके आधार पर किया जाता है कि आखिर किस कारण से समस्या आ रही है। तो आपका प्रथम विकल्प इसमें सही है साथियों चौबीसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न 25 पर आता है, पच्चीसवां प्रश्न है साथियों, एक शिक्षा एक विद्यार्थी अपने समकक्ष व्यक्तियों के समूह के प्रति आक्रामक व्यवहार करता है और विद्यालय के मानदंडों को नहीं मानता। इस विद्यार्थी को जिस सहायता की आवश्यकता है वह है। तो देखिए समूह के साथ वो आक्रामक व्यवहार कर रहा है, विद्यालय के जो मानदंड है मतलब जो नियम है उनको भी वो नहीं मान रहे हैं, तो वो मतलब उसको किस प्रकार किस क्षेत्र में उसको सहायता देनी चाहिए? मनोगत्यात्मक, भावात्मक, उच्च स्तरीय चिंतन कौशल और संज्ञानात्मक। तो साथियों देखिए हो सकता है उसको ज्ञान हो तो ज्ञान की जरूरत नहीं है, मनोगत्यात्मक की नहीं है, उच्च स्तरीय चिंतन की नहीं है, उसको भावात्मक क्षेत्र में सहायता की आवश्यकता है साथियों, मतलब वो भावात्मक रूप से अस्थिर वाला व्यक्ति है। तो दूसरा विकल्प आपका इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या 25 में।
नेक्स्ट प्रश्न संख्या 26 देखेंगे, अभिप्रेरणा के संबंध में असत्य है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मैं वैसे क्वेश्चन सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और हाई क्वालिटी वाले लेकर आया हूं, फिर भी आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसे लगे ये क्वेश्चन साथियों और कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। पूरे 150 प्रश्न करना है, ध्यान पूरा यहाँ होना चाहिए, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं देखना है आपको। मित्रों, आंतरिक अवस्था आवश्यकता से प्रारंभ, मनोवैज्ञानिक अवस्था और अधिगम से उत्पन्न अवस्था, कौन सा अभिप्रेरणा के बारे में गलत है साथियों? देखिए अभिप्रेरणा आंतरिक अवस्था भी होती है, अभिप्रेरणा आवश्यकता से ही आरंभ होती है, ये एक मनोवैज्ञानिक अवस्था है, लेकिन अधिगम से उत्पन्न नहीं होती है। अधिगम से अभिप्रेरणा थोड़ी उत्पन्न होती है, अभिप्रेरणा के परिणाम स्वरूप अधिगम उत्पन्न होता है साथियों। इसलिए आपका यहाँ पर चौथा विकल्प क्या है, असत्य है, और यही आपका राइट आंसर है। अगला प्रश्न नंबर 27 देखेंगे, बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार सभी प्रकार के पशुओं, खनिजों और पेड़ पौधों को पहचानने की योग्यता कहलाती है। तार्किक गणितीय बुद्धि, प्राकृतिक बुद्धि, भाषिक बुद्धि और स्थानिक बुद्धि। तो साथियों आराम से आप समझ गए होंगे, पेड़ पौधों की बात की जा रही है, पशुओं की बात की जा रही है, खनिजों की बात की जा रही है, तो मतलब ये कौन सी बुद्धि है, प्राकृतिक बुद्धि है साथियों। सेकंड विकल्प इसमें आपका सही रहेगा प्रश्न संख्या 27 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 28 देखेंगे, रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिसेज परीक्षण है मौखिक बुद्धि लब्धांक का, संस्कृति मुक्त लब्धांक का, सामूहिक शाब्दिक लब्धांक का और उपयुक्त सभी। तो साथियों रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिसेज परीक्षण क्या है इनमें से? प्रश्न संख्या 28 में राइट आंसर बताइए मित्रों। साथियों ये संस्कृति मुक्त लब्धांक का ये परीक्षण है। सेकंड विकल्प आपका सही रहेगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, इसको भी आपको लिख लेना है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 29 पे आता है मित्रों, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान निष्पादन परीक्षणों द्वारा कठिन मानी जाती है, उसका उपयुक्त कारक किस विकल्प में दिया गया है? पहला विकल्प है निष्पादन मापन से पढ़ाई में पिछड़े हुए बालकों को नहीं पहचान सकते, बुद्धिलब्धि ही निष्पादन, बुद्धिलब्धि का निष्पादन से कोई संबंध नहीं है, निष्पादन मापन बहुत कठिन है और बुद्धिलब्धि की विश्वसनीयता निष्पादन मापन से अधिक है। तो साथियों आपको देखिए क्वेश्चन समझना है एक बार, मुझे लगता है कि ये बाउंसर चला गया है, आपके समझ में नहीं आया है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो प्रतिभाशाली बालक हैं उनकी पहचान के लिए जो आप निष्पादन परीक्षण, जो परफॉर्मेंस टेस्ट कराए जाते हो वो कठिन मानी जाती है कि भाई उससे नहीं करना चाहिए। तो इसका उपयुक्त कारक किस विकल्प में दिया हुआ है? साथियों इसका राइट आंसर है निष्पादन मापन से पढ़ाई में पिछड़े हुए बालकों की पहचान आप नहीं कर सकते, क्योंकि उनका जो परफॉर्मेंस है उसके आधार पर नहीं, बुद्धि लब्धि के आधार पर उसका मापन आप कर सकते हो। तो साथियों प्रथम विकल्प इसका सही है प्रश्न संख्या 29 में।
और साथियों साइकोलॉजी का अंतिम प्रश्न देखेंगे, समूह निर्माण की कौन सी अवस्था नहीं है? प्रतिमान अवस्था, निर्माण अवस्था, सुषुप्त अवस्था और समापन अवस्था। तो मित्रों देखिए, समूह निर्माण के बारे में अभी कल परसों ही मैंने आपको पढ़ाया था, एक दो दो, दो दिन पहले ही। तो वहां पर पांच अवस्थाएं बताई थी जिसमें सुषुप्त अवस्था नहीं बताई थी साथियों। तो ये समूह निर्माण की अवस्था नहीं है, अतः आपका तीसरा विकल्प इसमें सही रहेगा। साइकोलॉजी के तीस क्वेश्चन हो चुके हैं मित्रों। अब हम हिंदी के तीस क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद संस्कृत के देखेंगे। मित्रों अब देखते हैं हिंदी के तीस प्रश्नों को आप कितने सही कर पाते हो। तो चलिए आपके हिंदी में मतलब प्रश्न नंबर इकतीस देखते हैं। दिए गए तत्सम शब्दों के तद्भव रूप छांटिए। एक शब्द है वत्स, वत्स का तद्भव रूप क्या होगा? बच्चा, वत्स, वत्सल और वात्सल्य। तो साथियों वत्स का तद्भव रूप होता है बच्चा। क्या होता है? बच्चा होता है साथियों। आपका प्रथम विकल्प इसमें सही है प्रश्न संख्या इकतीस में। अगला प्रश्न बत्तीसवां, निम्न संधि विच्छेदों के उपयुक्त संधि शब्द का चयन कीजिए। प्रति प्लस उपकार, प्रश्न नंबर बत्तीस, प्रति प्लस उपकार, इसका क्या बनेगा? प्रत्युपकार, प्रत्युपकार, प्रत्यपकर और प्रतोपकार। तो साथियों प्रति प्लस उपकार से आपके शब्द बनेगा प्रत्युपकार। दूसरा विकल्प सही है। यण संधि का ये उदाहरण है साथियों। कौन सी संधि का उदाहरण है ये? यण संधि का उदाहरण है। अब नेक्स्ट प्रश्न संख्या तैतीस देखते हैं। व्यंजन संधि के शब्द का चयन कीजिए। तो देखिए जो शब्द आपको लगता है कि ये किसका है, व्यंजन संधि का है, वो शब्द आपको देखना है इसमें। अन्वीक्षा, षडानन, मनोविकार और शचीन्द्र। तो साथियों राइट आंसर इसका जो है वो रहेगा षडानन। षडानन का संधि विच्छेद होता है साथियों, षट प्लस आनन बराबर शब्द बन जाएगा षडानन, जिसमें कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है मित्रों। बाकी अन्वीक्षा में यण संधि है, मनोविकार में विसर्ग संधि है, शचीन्द्र में दीर्घ संधि है। तो दूसरा विकल्प आपका सही है इसमें। अगला प्रश्न संख्या चौंतीस, निम्न में से किस शब्द में अप उपसर्ग नहीं है? कौन सा शब्द अप उपसर्ग से नहीं बना है, ये पूछा है आपसे कि कौन सा शब्द अप उपसर्ग से नहीं बना है। अपर्याप्त, अपराध, अपदस्थ और अपरोक्ष। तो साथियों चौंतीसवें क्वेश्चन का सही आंसर देना है आपको, किसका सही आंसर क्या रहेगा प्रश्न संख्या चौंतीस में। मित्रों राइट आंसर बताइए चौंतीसवें क्वेश्चन का।
इसका जो सही आंसर है साथियों वो रहेगा अपराध। ये अप उपसर्ग से नहीं बना है साथियों। दूसरा विकल्प सही है इसमें प्रश्न संख्या चौंतीस में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पैंतीस देखते हैं। पैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपसर्ग चर शब्द से पूर्व लगाने से उसका अर्थ सेवक हो जाता है? सह, गुप्त, अनु या उप। तो साथियों कौन सा उपसर्ग चर के आगे लगने पर उस शब्द का अर्थ सेवक बनेगा? प्रश्न संख्या 35 का सही आंसर जो है वो रहेगा साथियों अनु। अनु प्लस चर बराबर शब्द बनेगा अनुचर। देखिए सहचर तो साथ में चलने वाला, गुप्तचर सभी जानते हो, उपचर तो ये तीनों ही गलत है। ओनली तीसरा विकल्प सही है जिसके, जिसके पीछे चर शब्द लग जाए, अनु प्लस चर बराबर शब्द बनेगा अनुचर, और जिसका अर्थ भी क्या होता है, सेवक होता है साथियों। तो इस प्रकार आपका तीसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न 36, इन प्रत्यय से निर्मित शब्द है। इन कौन सा? बड़ा वाला। नाइन, पंडिताइन, कुलीन और ठकुराइन। तो साथियों यहाँ पर आप आसानी से पता लगा सकते हो कि बड़ी की मात्रा सिर्फ कुलीन में लगी हुई है। कुल प्लस इन बराबर शब्द बनेगा कुलीन। तीसरा मित्रों देखिए इसका तीसरा विकल्प सही है प्रश्न संख्या 36 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सैंतीस देखते हैं। सैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से पदों की पहचान कीजिए। देखिए मृत्यु सागर एक शब्द है, इसमें आपको समास बताना है कि कौन सा समास है। अव्ययीभाव समास है, द्वंद्व समास है, क्रमधारय तत्पुरुष समास है और द्विगु तत्पुरुष समास है। तो मित्रों जो मृत्यु सागर है इसमें कौन सा समास है? सैंतीसवें क्वेश्चन में सही आंसर है साथियों कर्मधारय तत्पुरुष समास है। इसमें कौन सा समास है? कर्मधारय तत्पुरुष समास। इसका समास विग्रह करेंगे तो मृत्यु रूपी सागर, तो साथियों ये कहलाता है मृत्यु सागर। और इसमें मृत्यु का सागर भी कई जगह होता है, इसलिए इसमें कर्मधारय तत्पुरुष समास। तीसरा विकल्प सही है इसमें। नेक्स्ट प्रश्न संख्या अड़तीस, ईश्वर दत्त, इसमें कौन सा समास है? करण तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष और अपादान तत्पुरुष। तो साथियों प्रश्न संख्या अड़तीस में राइट आंसर बताइए, ईश्वर दत्त शब्द में कौन सा समास है? इसका राइट आंसर है साथियों करण तत्पुरुष समास है। कौन सा है? करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष का मतलब कौन सा कारक चिन्ह आएगा? कर्ता ने कर्म को करण से अथवा के द्वारा, मतलब ईश्वर के द्वारा प्रदत्त। प्रथम विकल्प इसमें सही है प्रश्न संख्या अड़तीस में।
नेक्स्ट प्रश्न संख्या उनचालीस, निम्न में से इंद्र का पर्यायवाची है रामराज, वाजीगर, मगवा और विनायक। तो साथियों इंद्र का पर्यायवाची कौन सा शब्द है? इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा मगवा। मगवा शब्द इंद्र का पर्यायवाची है। तीसरा विकल्प सही है इसमें। अगला प्रश्न नंबर चालीस, साथियों प्रश्न संख्या चालीस आता चालीस है आपके, निम्न में से विलोम शब्दों की दृष्टि से अशुद्ध विकल्प चुनिए। तो जो आपको लगता है कि ये विकल्प अशुद्ध है उसका चयन आपको करना है। प्रथम विकल्प है नैसर्गिक का कृत्रिम, पुरुष का कोमल, परितोष का पुरस्कार और पाश्चात्य का प्रवृत्ति। तो मित्रों देखिए परितोष का संतोष हो सकता है, यहाँ पर पुरस्कार नहीं होगा साथियों। तो तीसरा विकल्प आपका सही है, ये अशुद्ध है। हालांकि पुरुष का कोमल ये देखिए ये भी हो सकता है, लेकिन आप कमेंट जरूर करें इसके बारे में। प्रश्न संख्या इकतालीस, इकतालीसवां क्वेश्चन है, ऐसा पुष्प जो विकसित नहीं हुआ हो के लिए सही शब्द है बोर, कोश, मंजरी और मुकुल। तो साथियों इसको कहा जाता है मुकुल। जो अभी जो पुष्प विकसित नहीं हुआ है उसको कहते हैं मुकुल, अधखिला फूल भी इसको कहते हैं साथियों। प्रश्न संख्या बयालीस देखेंगे, जब तक वह घर पर पहुंचा तब तक उसके पिताजी जा चुके थे। ये कौन सा वाक्य है? मिश्र वाक्य, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एक का संबंध दूसरे से बताया जा रहा है, जब तक तब तक, तो ऐसे ऐसे शब्द हमेशा मिश्र वाक्य में आते हैं मित्रों। प्रथम विकल्प इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या बयालीस में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तियालीस, आंख का अंधा गांठ का पूरा लोकोक्ति का क्या अर्थ है? एकदम मूर्ख, मूर्ख किंतु धनी, बिना विचारे धन खर्च करने वाला और जो अपने हित अनहित न समझ सके। तो साथियों आंख का अंधा गांठ का पूरा, इस लोकोक्ति का अर्थ आपको बताना है प्रश्न संख्या तियालीस में। मित्रों इसका राइट आंसर है मूर्ख किंतु धनी, कि भाई आंख से तो अंधा है मतलब मूर्ख है, लेकिन गांठ का पूरा मतलब धन उसके पास काफी है। तो दूसरा विकल्प इसमें सही है प्रश्न संख्या तियालीस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौवालीस, प्रत्यारोपण शब्द में प्रयुक्त संधि है स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों प्रत्यारोपण का संधि विच्छेद होता है प्रति प्लस आरोपण बराबर शब्द बनेगा प्रत्यारोपण। तो इसमें स्वर संधि है, स्वर के अंतर्गत भी यण संधि का ये उदाहरण है इसमें। प्रश्न संख्या चौवालीस में प्रथम विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न पैंतालीस, सुरेश को बुखार है, वाक्य में उद्देश्य क्या है? बुखार सुरेश को है। तो मित्रों उद्देश्य का मतलब होता है कर्ता, और कर्ता कौन है? सुरेश। दूसरा विकल्प इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या 45 में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 46, पढ़ना कौशल में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है तेज गति से पढ़ना, केवल अक्षर पहचान करना, शब्द वा-, शब्दों वाक्यों को शुद्ध रूप से उच्चारित करना और संदर्भ अनुसार अर्थ ग्रहण करना। तो साथियों देखिए, पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है वो रहेगा संदर्भ अनुसार अर्थ ग्रहण करना। चौथा विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या 46 में। अगला प्रश्न 47, वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा एक अर्जित योग्यता है। भाषा चिंतन को निर्धारित करती है, चिंतन भाषा को निर्धारित करता है और भाषा एवं चिंतन एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं। तो साथियों बताइए राइट आंसर प्रश्न संख्या 47 में वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा और चिंतन के बारे में आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है। तो साथियों इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा भाषा एवं चिंतन एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं। चौथा विकल्प सही रहेगा साथियों प्रश्न संख्या 47 में। अगला प्रश्न नंबर 48, व्याकरण की किस विधि में व्यवहारिक पक्ष पर विशेष बल दिया जाता है? पाठ्यपुस्तक विधि, आगमन निगमन विधि, समवाय विधि और भाषा संसर्ग विधि। तो मित्रों व्यवहारिक पक्ष पर सर्वाधिक बल देने वाली आपकी विधि है भाषा संसर्ग विधि, जिसके माध्यम से व्याकरण भी पढ़ाया जाता है। चौथा विकल्प सही है साथियों प्रश्न संख्या 48 का। नेक्स्ट प्रश्न 49, प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त प्रणाली कौन सी है? प्रश्नोत्तर प्रणाली, व्याख्या प्रणाली, गीत प्रणाली और शब्दार्थ प्रणाली। तो मित्रों प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की उपयुक्त प्रणाली है गीत प्रणाली। कौन सी प्रणाली? गीत प्रणाली, क्योंकि छोटे बच्चों को गीत के माध्यम से आप आसानी से कविताएं याद भी करा सकते हो और कविता का भाव भी उनको थोड़ा हो सकता है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 50 देखेंगे साथियों, उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता होती है दृष्टि दोष वाले बालकों के लिए, कक्षा स्तर के अनुकूल प्रगति न करने वाले बालकों के लिए, आदिवासी बालकों के लिए और सर्जनशील बालकों के लिए। तो साथियों उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता किन बालकों को होती है? राइट आंसर है कि जो बालक कक्षा स्तर के अनुकूल प्रगति नहीं कर पाते हैं उनके लिए उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता होती है। दूसरा विकल्प सही रहेगा इसमें।
नेक्स्ट प्रश्न इक्यावन, रिक्त स्थानों की पूर्ति किस प्रकार की परीक्षा का प्रकार है? वस्तुनिष्ठ, लघु लघु स्तरीय, विस्तृत उत्तरीय और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इसका राइट आंसर है वस्तुनिष्ठ। रिक्त स्थान पूर्ति, मिलान प्रश्न, ये सभी वस्तुनिष्ठ के अंतर्गत आ जाते हैं, हाँ नहीं, सत्य सत्य इत्यादि। प्रश्न बावन देखेंगे, अपने जीवन में इस कार्य को समाप्त कर चुका था, वाक्य को भविष्यकाल में बदलो। अपने जीवन में इस कार्य को समाप्त कर रहा हूं, अपने जीवन में इस कार्य को समाप्त कर दूंगा, अपने जीवन में इस कार्य को समाप्त कर लूंगा, उपयुक्त सभी। तो साथियों ये जो वाक्य है इसको भविष्यकाल में आपको बदलना है प्रश्न संख्या बावन में। मित्रों इसका राइट आंसर है अपने जीवन में इस कार्य को मैं समाप्त कर दूंगा, ये भविष्यकाल इस वाक्य का बन जाएगा दूसरा विकल्प। प्रश्न संख्या तिरपन देखेंगे मित्रों, सरल वाक्यों की रचना करना सीखने का संबंध है पठन कौशल से, वाचन कौशल से, श्रवण कौशल से और व्याकरण कौशल से। तो सरल वाक्यों की रचना करना सीखने का संबंध किससे है साथियों? प्रश्न संख्या तिरपन में राइट आंसर है व्याकरण कौशल से। किस कौशल से है? क्योंकि वाचन में तो बोलना, पठन में पढ़ना, श्रवण में सुनना सिखाया जाएगा, इसलिए आपका चौथा विकल्प इसमें सही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या चौवन, जल्दी उठिए अन्यथा बहुत देर हो जाएगी, यह वाक्य कौन सा है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य और कोई कोई भी नहीं। तो साथियों प्रश्न संख्या चौवन में सही आंसर बताना है कि यह वाक्य कौन सा है। राइट आंसर है ये एक संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। किसका उदाहरण है मित्रों? संयुक्त वाक्य का। दूसरा विकल्प आपका इसमें सही है साथियों प्रश्न संख्या चौवन में। अगला प्रश्न पचपन, उसकी बातें सीधी सच्ची पर तीखी होती थी, रेखांकित शब्द में विशेषण है। ये रेखांकित शब्द है तीखी, इसमें कौन सा विशेषण है? परिणामवाचक, गुणवाचक, संख्यावाचक और संकेतवाचक। साथियों प्रश्न संख्या पचपन में सही आंसर है वो रहेगा गुणवाचक विशेषण है। तीखी ये क्या है? गुण दोष के अंतर्गत ही तो आता है साथियों, ऐसा तो है नहीं कि ये कोई परिणामवाचक है, संख्यावाचक है, नहीं, ये क्या है? गुणवाचक है। तो इस प्रकार आपका दूसरा विकल्प इसमें सही है। प्रश्न है 56 है साथियों आपका, शिक्षण में कंप्यूटर एक दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री है, श्रव्य सहायक सामग्री है, दृश्य सहायक सामग्री और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों कंप्यूटर एक दृश्य श्रव्य सहायक सामग्री है। देखा और सुनना दोनों इंद्रियां इसमें कार्य करती है साथियों, आंख और अपने कान दोनों इंद्रियां कार्य करती है। प्रश्न है सत्तावन देखेंगे मित्रों, किसी बालक के विषय में भविष्यवाणी किस आधार पर की जा सकती है? मापन, मूल्यांकन, परीक्षा की तैयारी और मानसिक रूप से तैयार। तो मित्रों, किसी बालक की भविष्यवाणी मूल्यांकन के आधार पर आप कर सकते हो। किसके आधार पर? मूल्यांकन के आधार पर। सेकंड विकल्प सही है इसमें प्रश्न संख्या सत्तावन में। अगला प्रश्न नंबर अट्ठावन, बोध सहित सुनने की योग्यता प्राप्त करने का अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन नहीं है। विद्यार्थी भाषिक तत्वों को पहचान सकेगा, विद्यार्थी धैर्यपूर्वक सुनेगा, वह सुनने के शिष्ट शिष्टाचार का पालन करेगा और मातृभाषा की ध्वनियों में विभेद कर सकेगा। तो साथियों देखिए, कौन सी बोध सहित सुनने की योग्यता प्राप्त करने के अंतर्गत नहीं आता है? मित्रों इसका राइट आंसर है विद्यार्थी भाषिक तत्वों को पहचान सकेगा। ये बोध के अंतर्गत नहीं आता है, बल्कि ये ज्ञानात्मक के अंतर्गत आ जाता है साथियों, इसलिए प्रथम विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उनसठ पर आता है साथियों, उदाहरणों की व्याख्या तथा उनके प्रयोगों के आधार पर व्याकरण के नियमों का ज्ञान किस विधि में होता है? आगमन, निगमन, विश्लेषण और इनमें से कोई नहीं। तो उदाहरणों की व्याख्या तथा उनके प्रयोग के आधार पर नियम बना रहे तो इस विधि को ही क्या कहेंगे मित्रों? आगमन विधि कहा जाता है, जो कि हिंदी शिक्षण के अंतर्गत व्याकरण शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है। और हिंदी शिक्षण का अंतिम प्रश्न नंबर साठ देखेंगे, इसके बाद आपके संस्कृत के क्वेश्चन है साथियों, प्रश्न संख्या इकसठ से लेकर के नब्बे तक। तो साठवां क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है हिंदी का, किसी भाषा कक्षा में कहानी कथन की आवश्यकता के संदर्भ में कौन सा तर्क उचित नहीं है? इससे सभी बच्चों की क्षमता अनुसार कल्पना शक्ति का विकास होता है, सभी बच्चों को भाषा सुनने का परिवेश मिलता है, सभी बच्चों की क्षमता को ध्यान में रखते हुए यह उचित नहीं है और बच्चों को शब्द भंडार के विकास के अवसर प्राप्त होते हैं। तो साथियों कहानी कथन की आवश्यकता के संदर्भ में आपका तीसरा कथन उचित नहीं है कि सभी बच्चों की क्षमता को ध्यान में रखते हुए यह उचित नहीं है। तीसरा विकल्प सही है साथियों। अब संस्कृत के प्रश्नों को देख लेते हैं मित्रों। साथियों हम आ गए हैं भाग तीन संस्कृत पर। अब इसके प्रश्न संख्या इकसठ से लेकर के नब्बे तक संस्कृत ग्रामर और टीचिंग मेथड के प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं संस्कृत के प्रश्नों को। आपके प्रश्न नंबर इकसठ है मित्रों, तय वर्ग लकार यो है उच्चारण स्थानम, दंता है, तालु है, कंठ है और मुर्दा है। तय वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है साथियों? तो इसका सही आंसर है दंता है। त वर्ग का लिरी तुलसा नाम दंता है, इसका सूत्र है। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा। अगला प्रश्न नंबर बासठ देखेंगे। यशोदा पदे विसर्ग संधि है वर्तते, सत्व संधि है, उत्व संधि है, ऋतु संधि है और विसर्ग लोप है संधि है। तो मित्रों यशोदा जो पद है इसमें विसर्ग संधि का कौन सा भाग है? इसका जो राइट आंसर है साथियों वो रहेगा आपके उत्व संधि है। कौन सी संधि है? उत्व। सेकंड विकल्प सही है इसमें। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 63, प्रेजते अस्मिन पदे संधि वर्तते है। तो देखिए प्रेजते शब्द में कौन सी संधि है मित्रों? पररूप संधि है, पूर्व रूप संधि है, दीर्घ संधि है और प्रकृति भाव है संधि है। तो साथियों प्रेजते शब्द में संधि बताना है आपको प्रश्न नंबर 63। इसका राइट आंसर है साथियों पररूप संधि है। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा इसमें प्रश्न नंबर तिरसठ में। अगला प्रश्न चौसठ, व्याघ्रपात इत्यस्मिन् पदे समास अस्ति। व्याघ्रपात शब्द में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, क्रमधारय समास, तत्पुरुष है और अव्ययीभाव है। तो साथियों व्याघ्रपात शब्द में आपको समास बताना है, इसका राइट आंसर बताइए मित्रों। इसका राइट आंसर है व्याघ्रपात शब्द में बहुव्रीहि समास है। कौन सा समास है साथियों? बहुव्रीहि। प्रथम विकल्प आपका सही है इसमें। अगला प्रश्न पैंसठ, निरुपसर्गस्य उदाहरण अस्ति। निरुपसर्ग का उदाहरण है निज, निर्जम, निस्सृति और निर्धन है। तो साथियों जो निरुपसर्ग है इसका उदाहरण है निर्धन है। नी है प्लस धन बराबर शब्द बनेगा निर्धन, और इसमें कौन सा उपसर्ग है? निर। चौथा विकल्प सही है साथियों। अगला प्रश्न छाछठ, समीपार्थे अव्ययम स्यात्। समीपार्थे में कौन सा अव्यय है? अति, अनु, उप, स। तो साथियों जो समीप का अर्थ बताए, मतलब समीप रूपी कि भाई कोई भी चीज समीप हो उसके बारे में बताए, वो कौन सा अव्यय है साथियों? आपको ये बताना है प्रश्न संख्या छाछठ में। तो इसका राइट आंसर है साथियों उप। उप का अर्थ होता है समीप से लिया जाता है। तीसरा विकल्प आपका सही है इसमें प्रश्न छाछठ में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सड़सठ, मति शब्दस्य द्वितीय बहुवचने रूपम अस्ति। मति शब्द का द्वितीय बहुवचन रूप कौन सा है? मति, मति है, मत्या और मतिभ्याम। तो साथियों मति शब्द का द्वितीय बहुवचन बताना है आपको, इसका राइट आंसर बताइए साथियों प्रश्न 67 में।
मित्रों, इसका राइट आंसर है मती है, दूसरा विकल्प सही है। देखिए मति लिखा तो इसे जाता है, लेकिन ये द्वितीय बहुवचन में इस प्रकार का मति होता है, बड़ी की मात्रा और बाद में विसर्ग लगा होता है, तो दूसरा विकल्प सही है इसमें। अगला प्रश्न अड़सठ, हरि शब्दस्य द्वितीय बहुवचनम, हरि शब्द का द्वितीय बहुवचन है हरि, हरिन, हरि है और हरिय है। तो साथियों हरि शब्द का द्वितीय बहुवचन बताइए प्रश्न संख्या 68 में। मित्रों यहाँ पर भी आपका सेकंड विकल्प ही सही है, हरिन, ये हरि शब्द का द्वितीय बहुवचन है, दूसरा विकल्प सही रहेगा इसमें भी। अगला प्रश्न नंबर 69 देखते हैं, आपके प्रश्न उनसत्तर है साथियों। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, निम्नांकितेषु शुद्धम रूपम अस्ति, इसका शुद्ध रूप क्या है? वृक्षात् पत्रम पतन्ति, वृक्षात् पत्राणि पतति, वृक्षात् पत्राणि पतन्ति और वृक्षस्य पत्रम पतत। तो साथियों वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इसका शुद्ध रूप बताइए प्रश्न संख्या उनसत्तर में। मित्रों राइट आंसर है वृक्षात् पत्राणि पतंती, ये इसका शुद्ध रूप है, तीसरा विकल्प आपका सही है इसमें। अगला प्रश्न सत्तरवा, अनुक्ते कर्मणि का विभक्ति है, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी। अनुक्ते कर्मणि में कौन सी विभक्ति है? राइट आंसर बताइए इसका प्रश्न संख्या सत्तर में। मित्रों अनुक्ते कर्मणि में आपको विभक्ति बतानी है और इसमें प्रथमा विभक्ति है। कौन सी विभक्ति है साथियों? अनुक्ते कर्मणि में प्रथमा विभक्ति होती है, प्रथम विकल्प आपका सही है इसमें। अगला प्रश्न नंबर 71, शिष्य अस्मिन् पदे प्रत्ययो अस्ति, ये जो शिष्य शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय है? तव्यत प्रत्यय, क्यप प्रत्यय, नियत प्रत्यय और यत प्रत्यय। तो साथियों शिष्य शब्द में प्रत्यय बताइए कौन सा प्रत्यय है साथियों इसमें, प्रश्न संख्या 71 में। मित्रों इसका राइट आंसर है इसमें क्यप प्रत्यय लगा हुआ है। किस, कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है साथियों? क्यप प्रत्यय। दूसरा विकल्प इसमें सही रहेगा प्रश्न संख्या इकहत्तर में। अगला प्रश्न नंबर बहत्तर देखेंगे, दा प्लस कत्वा, इससे क्या बढ़ेगा? दत्तवा, दत्वा, दाकत्वा और दात्वा। तो साथियों देखिए दा प्लस कत्वा से आपके शब्द बनेगा दत्तवा। क्या बनेगा मित्रों? दत्तवा बनेगा। प्रथम विकल्प आपका सही है प्रश्न संख्या 72 में। अगला प्रश्न तिहत्तर, मया पुस्तकानि नियन्ते का कर्तृवाच्य रूपम भविष्यति? अहम पुस्तकानि नयामि, अवाम पुस्तकानि नयामि, मया पुस्तकानि नयति और न कोपि, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों देखिए मया पुस्तकानि नियन्ते, इसका आपको कर्तृवाच्य रूप में बताना है भविष्य में। तो साथियों प्रश्न संख्या तिहत्तर का राइट आंसर बताइए।
मित्रों इसका राइट आंसर है अहम पुस्तकानि नयामि, प्रथम विकल्प सही है इसका कर्तृवाच्य के रूप में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या चौहत्तर, तबजा जगो गह भवंती, इसमें कौन सा छंद है साथियों? भुजंग प्रयात, अनुष्टुप, वसंतलिका और वंशस्थ। तो बताइए इसमें कौन सा छंद है प्रश्न संख्या 74 में, राइट आंसर बताइए मित्रों। मित्रों इसका राइट आंसर है उपरोक्त जो वाक्य है, पद है, इसमें आपके वसंत तलिका नामक छंद है। तीसरा विकल्प सही रहेगा इसमें प्रश्न संख्या चौहत्तर में। अगला प्रश्न पिचहत्तर, लोकहिताय पर्यावरण रक्षणम अत्र चतुर्थी विभक्ति युक्त पदम वर्तते, कि ये जो शब्द है इसमें कौन से शब्द में, ये इस वाक्य में कौन से शब्द में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है? लोकहिताय पर्यावरण रक्षणम। तो साथियों देखिए ये जो हिताय शब्द है ये चतुर्थी विभक्ति का उदाहरण है मित्रों, इसलिए सेकंड विकल्प इसका सही है प्रश्न पचहत्तर में। अगला प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न छिहत्तर, सदैव शब्दस्य विग्रह वर्तते, सदैव शब्द का विग्रह होगा सद प्लस एव, सदा प्लस एवं, सदा प्लस एव और सदा प्लस बड़ा एव। तो मित्रों सदैव इसका विग्रह होता है सदा प्लस एव, छोटा वाला शब्द बनेगा आपके सदैव। तीसरा विकल्प सही है प्रश्न छिहत्तर में। साथियों प्रश्न नंबर 77, भूपति इत्यत्र क्या समास है? भूपति में कौन सा समास है? तत्पुरुष, द्विगु, अव्ययीभाव और द्वंद्व। तो मित्रों भूपति मतलब भू का पति, यहाँ पर आराम से पता चल रहा है कि इसमें तत्पुरुष समास है साथियों। कौन सा समास है भूपति में? तत्पुरुष समास है, मतलब आपका प्रथम विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न नंबर 78, अव्यय है पदम नास्ति, अव्यय पद है कौन सा नहीं है? खलु, एव, तु और अयम। तो मित्रों कौन सा इसमें अव्यय पद नहीं है 78 में? इसका राइट आंसर है अयम, ये कोई अव्यय पद नहीं है, बाकी खलु, एव, तु ये अव्यय पद के उदाहरण है मित्रों। तो आपका चौथा विकल्प यहाँ सही है प्रश्न 78 में। अगला प्रश्न 79, व्याकरण नियमाना प्रयोगम च ज्ञानम कस्य शिक्षण उद्देश्य है? गद्य शिक्षणस्य, पद्य शिक्षणस्य, नाटक शिक्षणस्य और व्याकरण शिक्षणस्य। तो देखिए व्याकरण शिक्षण में नियमों का प्रयोग च ज्ञानम कस्य शिक्षण उद्देश्य, किसका उद्देश्य है साथियों ये? तो नियमों का प्रयोग का ज्ञान बताना ये तो व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य है साथियों। किसका उद्देश्य है? व्याकरण शिक्षण का। आपके 79 में चौथा विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न नंबर 80, भाष्य विधि वर्तते, भाष्य विधि है व्यास विधि, तुलना विधि, टीका विधि और समीक्षा विधि। तो मित्रों आपके जो भाष्य विधि है इसको कहा जाता है व्यास विधि। इसको व्यास व भाष्य दो नामों से जाना जाता है। तो प्रथम विकल्प सही है इसमें। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 81 देखेंगे, खंडान्वय दंडान्वय विधेय प्रयोगम क्रियते। खंडान्वय दंडान्वय विधि का प्रयोग किया जाता है कथा शिक्षण में, व्याकरण शिक्षण में, गद्य शिक्षण में और पद्य शिक्षण में। तो साथियों जो खंडान्वय और दंडान्वय विधि है इसका प्रयोग आपके पद्य शिक्षण में किया जाता है। किसमें किया जाता है? संस्कृत में पद्य शिक्षण में। चौथा विकल्प सही है इक्यासीवें क्वेश्चन में। अगला प्रश्न नंबर बयासी, गद्य शिक्षणम आत्मा अस्ति। गद्य शिक्षण की आत्मा है अनुकरणम, विश्लेषणम, आदर्शवाचनम और काठिन्य निवारणम। तो मित्रों गद्य शिक्षण की आत्मा काठिन्य निवारण को कहा जाता है। किसको कहा जाता है साथियों? काठिन्य निवारण को। चौथा विकल्प आपका सही रहेगा इसमें प्रश्न 82 में। नेक्स्ट प्रश्न आता है साथियों 83, भंडारकर पद्धतया अपरम नाम किम। भंडारकर पद्धति का और नाम क्या है मित्रों? व्याख्या पद्धति, अनुवाद पद्धति, सहयोग पद्धति और सूत्र विधि। तो जो भंडारकर पद्धति है इसका और जो नाम है वो है साथियों अनुवाद पद्धति। सेकंड विकल्प सही है इसमें प्रश्न संख्या 83 में। साथियों अगला प्रश्न देखेंगे प्रश्न नंबर 84, विश्लेषणात्मक पद्धति शिक्षण सूत्रम अस्ति। विश्लेषणात्मक पद्धति का शिक्षण सूत्र है ज्ञातात अज्ञातम प्रति ज्ञात सज्ञात की ओर, आगमनात् निगमनम प्रति आगमन से निगमन की ओर। तीसरा विकल्प है संपूर्णात् अंशम प्रति संपूर्ण से अंश की ओर, और चौथा विकल्प है स्थूलात् सूक्ष्म प्रति स्थूल से सूक्ष्म की ओर। तो मित्रों जो विश्लेषण विधि है इसका शिक्षण सूत्र है संपूर्णात् अंशम प्रति संपूर्ण से अंश की ओर। आपका तीसरा विकल्प सही है इसमें। अगला प्रश्न नंबर 85, ब्लूम महोदयानुसारेण शिक्षाया कति उद्देश्याः भवन्ति। ब्लूम महोदय के अनुसार शिक्षा के कितने उद्देश्य है? सात, तीन, दो और पांच। तो इसका राइट आंसर बता दीजिए साथियों, ब्लूम महोदय के अनुसार शिक्षा के कितने उद्देश्य हैं? मित्रों ये क्वेश्चन हर सब्जेक्ट में आता रहता है, तो इसका राइट आंसर बताइए प्रश्न संख्या 85 में। साथियों इसका राइट आंसर है ब्लूम ने तीन उद्देश्य बता रखे हैं। कितने उद्देश्य बताए रखे हैं? तीन। इसलिए आपका सेकंड विकल्प इसमें सही रहेगा प्रश्न 85 में। अगला प्रश्न नंबर 86 देखेंगे साथियों, शिक्षणस्य सर्वप्राचीन शिक्षण विधि वर्तते। शिक्षण की सर्वप्राचीन विधि कौन सी है? व्याख्या विधि, परीक्षण विधि, प्रत्यक्ष विधि और पाठ्य पुस्तक विधि। तो मित्रों शिक्षण की प्राचीन विधि है व्याख्या विधि, क्योंकि पाठ्य पुस्तक विधि तो बाद में आई थी। पहले एक समय था जब बच्चों को पढ़ाया जाता था तो सिर्फ व्याख्या के माध्यम से ही पढ़ाते थे, पाठ्य पुस्तक तो बाद में आई, इसलिए आपका प्रथम विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न नंबर 87 देखेंगे साथियों। 87 प्रश्न है, स्वतंत्रता पश्चात प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति परिणयम भवेत्। जो स्वतंत्रता के बाद में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब बनी मित्रों? 1986 में, 68 में, 52 में और 94 में। तो प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति का निर्माण सन 1968 में किया गया था, जबकि प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 1986 में बनी थी। लेकिन यह नई नई पूछी है, इसलिए आपका 1968 वाला विकल्प सही है। अगला प्रश्न नंबर 88, शिक्षा प्रमुख है अंग किम? शिक्षा का प्रमुख अंग कौन है? छात्र है, पाठ्यक्रम है, अध्यापक है और विद्यालय है। तो मित्रों शिक्षा का प्रमुख अंग है आपके छात्र। कौन है साथियों? छात्र। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा 88 में। अगला प्रश्न नंबर 89 आता है साथियों, अक्षरशः अनुवादस्य प्रयोगम भवति। अक्षरशः अनुवाद का प्रयोग होता है सर्वोच्च स्तर, उच्च माध्यमिक स्तर, माध्यमिक स्तर और प्राथमिक स्तर। तो साथियों अक्षरशः अनुवाद का प्रयोग प्राथमिक स्तर पर होता है। किस स्तर पर? प्राथमिक पर। चौथा विकल्प सही है इसमें। और मित्रों संस्कृत का अंतिम प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न नंबर 90, प्राथमिक स्तर संस्कृत व्याकरणस्य सर्वोत्तम विधि वर्तते। सूत्र विधि, आगमन विधि, अव्याकृत विधि और निगमन विधि। तो मित्रों देखिए, अगर ये क्वेश्चन संस्कृत में पूछे कि प्राथमिक स्तर पर संस्कृत व्याकरण की सर्वश्रेष्ठ विधि है, विकल्प में अव्याकृत भी हो आगमन भी हो, तो संस्कृत में एक प्रश्न आने पर आप अव्याकृत विधि को ही सही करना, यही सही माना जाएगा, आगमन को सही नहीं माना जाएगा। हाँ, आगमन भी संस्कृत की सर्वश्रेष्ठ विधि है व्याकरण की, लेकिन संस्कृत में प्राथमिक स्तर पर अव्याकृत विधि सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है, इसलिए तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 90 में। तो ये 90 क्वेश्चन हो चुके हैं, अब बढ़ते हैं आगे। तो देखिए साथियों, हमने 90 क्वेश्चन कर लिए हैं। अब प्रश्न नंबर इक्यानवे से लेकर के 150 तक आपके साइंस मैथ्स के क्वेश्चन हैं। तो बिल्कुल मित्रों आपको पीडीएफ में आंसर सहित कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर भी मैं इसकी पीडीएफ बिल्कुल आपको दे दूंगा। तो आप जो गणित गणित के क्वेश्चन हैं उन गणित के प्रश्नों को आपको वहीं पर सोल्व करना है। सेकंड लेवल के गणित के क्वेश्चन मैं सोल्व नहीं करा सकता हूं, आप इस बात को समझ सकते हो। तो हम यहाँ पर गणित की शिक्षण विधियां सोल्व करने वाले हैं, विज्ञान और विज्ञान की शिक्षण विधियां भी सोल्व करने वाले हैं साथियों। तो चलिए देख लेते हैं जो जो गणित के क्वेश्चन हैं, बिल्कुल आपको इन सभी प्रश्नों को सोल्व करना है साथियों। और जिन जिन प्रश्नों में जो आंसर लगता है बिल्कुल मैं आंसर सहित पीडीएफ इसकी अपलोड कर दूंगा। तो डायरेक्टली आपके प्रश्न नंबर 101 हुआ है, जिसमें आपके साइंस का एक क्वेश्चन है साथियों। प्रश्न नंबर 101, 101वां क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश ऊर्जा किस विधि द्वारा प्राप्त होती है? चालन विधि, संवहन विधि, विकिरण विधि और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों सूर्य से पृथ्वी तक जो प्रकाश ऊर्जा है वो राइट आंसर बताइए मित्रों। इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा विकिरण विधि से सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश ऊर्जा प्राप्त होती है। तो तीसरा विकल्प सही है प्रश्न 101 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 102, निम्न में से मशरूम क्या है? काई है, कवक या फंजाई, वायरस और बैक्टीरिया। तो साथियों मशरूम, मशरूम कवक या फंजाई है। क्या है साथियों? कवक या फंजाई। सेकंड विकल्प आपका सही रहेगा। अब वापस इसके बाद थोड़े से ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 7 सवाल और होंगे, उसके बाद सारे क्वेश्चन आपके शिक्षण विद्या और विज्ञान और विज्ञान की टीचिंग मेथड के अंतर्गत आ जाता है। इसके बाद मित्रों 103 से लेकर के आपके 107 तक वापस सवाल है जो आपको बिल्कुल हल करने हैं। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 108वां है मित्रों, गहराई में जाने पर पृथ्वी का तापमान कितने सेल्सियस की दर से बढ़ता है? 8 डिग्री सेल्सियस प्रति, प्रति किलोमीटर, 10 डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर, 5 डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर और 7 डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर। तो साथियों प्रश्न नंबर 108 में आपको सही आंसर बताना है। मित्रों इसका राइट आंसर है तीसरा विकल्प 5 डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर। 108 क्वेश्चन में आपका तीसरा विकल्प सही है कि गहराई में जाने पर पृथ्वी का तापमान कितने सेल्सियस की दर से बढ़ता है? 5 डिग्री सेल्सियस 1 किलोमीटर के हिसाब से। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 109 देखेंगे साथियों। 109वां क्वेश्चन है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर आप विज्ञान शिक्षण को किस विधि से पढ़ाना पसंद करोगे? यूपीएससी स्तर पर आप बच्चों को विज्ञान शिक्षण पढ़ा रहे हो तो किस विधि से पढ़ाना पसंद करोगे? व्याख्या विधि, प्रदर्शन विधि, व्याख्यान युक्त प्रदर्शन विधि और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इसका जो सही आंसर है वो रहेगा व्याख्यान युक्त प्रदर्शन विधि, क्योंकि इसमें व्याख्यान देना तो नॉर्मल सी बात है, ये कोई छात्र केंद्रित विधि नहीं है, लेकिन व्याख्यान युक्त प्रदर्शन में छात्र आसानी से उस चीज़ को समझ सकते हैं, इसलिए आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों इसमें। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 110वां वापिस गणित का सवाल आ जाता है साथियों।
प्रश्न नंबर 112 है मित्रों आपके, मरीजों के पेट के अंदर का परीक्षण करने हेतु डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त एंडोस्कोप निम्नलिखित कार्य करता है। प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परिकिरण, प्रकाश का अपवर्तन और प्रकाश का सकल आंतरिक परावर्तन। तो साथियों देखिए, पेट का अंदर परीक्षण करना है तो डॉक्टर जो यूज करते हैं, जो मशीन एंडोस्कोप जिसको कहा जाता है, वो कौन सा कार्य करता है? साथियों राइट आंसर है प्रकाश का सकल आंतरिक परिवर्तन। चौथा विकल्प आपका सही है प्रश्न 112 में। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे मित्रों, प्रश्न नंबर 113, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का उदाहरण है मृग मरीचिका, हीरे की चमक, प्रिज्म से प्राप्त स्पेक्ट्रम और प्रकाशीय तंतु। तो वर्ण विक्षेपण का उदाहरण क्या है साथियों? राइट आंसर बताइए प्रश्न नंबर 113 में। मित्रों राइट आंसर है वर्ण विक्षेपण का यह उदाहरण दिया हुआ है प्रिज्म से प्राप्त स्पेक्ट्रम। तीसरा विकल्प आपका सही है 113वें क्वेश्चन में। अगला प्रश्न नंबर 114 देखेंगे, प्रकाश तरंगों के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन देखना है। पहला विकल्प है लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। दूसरा विकल्प है बैंगनी रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। तीसरा है बैंगनी रंग का वेग लाल रंग से अधिक होता है। और चौथा है लाल रंग की आवृत्ति बैंगनी रंग की आवृत्ति से अधिक होती है। तो साथियों प्रश्न 114 में राइट आंसर बताना है आपको। मित्रों इसका राइट आंसर है लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होती है। सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? लाल रंग की होती है। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न 114 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 115 है साथियों, फ़ारेनहाइट पैमाने पर किसी स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? तो जो फ़ारेनहाइट पैमाना है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है, कितना होता है स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप? अंठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट। दूसरा विकल्प आपका इसमें सही है प्रश्न 115 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 116 देखेंगे साथियों, 116वां क्वेश्चन है, तितली और मधुमक्खी हवा में उड़ते समय कौन सी गति करती है? यदृच्छ गति, सरल रेखीय गति, वृत्ताकार गति और आवृत्त गति। तो साथियों 116वें में राइट आंसर बताइए। मित्रों इसका राइट आंसर है यदृच्छ गति करती है। कौन सी गति करती है तितली और मधुमक्खी हवा में उड़ते समय? यदृच्छ। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न 116 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 117 वापिस आपके मैथ्स का है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। 118वें क्वेश्चन को भी हम छोड़ देते हैं। प्रश्न 119 है साथियों, सभी रंगों को सोख लेने और किसी को भी परिवर्तित न करने वाली वस्तु दिखाई देती है। नीली दिखाई देती है, काली दिखाई देती है, श्वेत दिखाई देती है या दूसर दिखाई देती है। तो मित्रों देखिए, सभी रंगों को सोख लेने वाली और किसी भी को भी परिवर्तित न करने वाली वस्तु कैसी दिखाई देती है साथियों? काली दिखाई देती है। आपका सेकंड विकल्प सही है प्रश्न 119 में। अगला प्रश्न नंबर 120, सूक्ष्मतम कोशिका कवक कवक द्रव्य माइक्रोप्लाज्मा में पाई जाती है। कवक द्रव्य है, क्या है कवक द्रव्य? विषाणु है, कवक है, जीवाणु है और हरित शैवाल है। तो साथियों जो कवक द्रव्य है ये कोई कवक नहीं है, ये एक जीवाणु का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? जीवाणु का। तो तीसरा विकल्प सही है प्रश्न 120 में। साथियों प्रश्न नंबर 121 देखेंगे। भारत ने अंतरिक्ष युग में प्रवेश किया भास्कर एक के संप्रेक्षण से, आर्यभट्ट के प्रक्षेपण से, एप्पल के प्रक्षेपण से और अग्नि के प्रक्षेपण से। तो साथियों प्रश्न 121 में राइट आंसर है आर्यभट्ट के प्रक्षेपण से भारत ने अंतरिक्ष युग में प्रवेश किया था। आपका सेकंड विकल्प सही है साथियों प्रश्न 121 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 122 देखेंगे। 122वां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बहुलक नहीं है? घी, स्टार्च, प्रोटीन और रुई। देखिए यहाँ पर कौन सा बहुलक का उदाहरण नहीं है साथियों, राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है आपके घी, ये कोई बहुलक नहीं है साथियों, इसलिए प्रथम विकल्प सही है 122वें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न 123 वापिस सवाल आ जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे प्रश्न नंबर 124, निम्न में से किस द्रव्य का तापमापी में उपयोग किया जा सकता है? पारा, एल्कोहल, एक व दोनों का और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर बताइए प्रश्न 124 में। साथियों राइट आंसर है आप पारा और एल्कोहल दोनों का प्रयोग तापमापी में कर सकते हो। तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न 124 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 125, मित्रों 125वां क्वेश्चन है आपके। देखिए 125वां क्वेश्चन क्या है, अर्जित ज्ञान को स्थायी बनाने हेतु जिस शिक्षण सिद्धांत का उपयोग किया जाता है, किया जाना आवश्यक है, वह कौन सा है? आवृत्ति का सिद्धांत, लोकतांत्रिक व्यवहार का सिद्धांत, नियोजन का सिद्धांत और निश्चित उद्देश्यों का सिद्धांत। तो आपको देखिए अर्जित ज्ञान को स्थायी बनाना है, क्या करना है आपको? अर्जित ज्ञान को स्थायी बनाना है तो आवृत्ति का सिद्धांत आपको यूज करना पड़ेगा। कौन सा सिद्धांत यूज करना पड़ेगा साथियों? आवृत्ति का, मतलब उस चीज को दोहराना पड़ेगा तभी तो वो ज्ञान स्थायी रहेगा, इसलिए प्रथम विकल्प इसमें सही है। नेक्स्ट प्रश्न है साथियों 126, निदानात्मक परीक्षण में प्रश्नों का चयन किया जाता है संपूर्ण पाठ्यक्रम से, किसी एक प्रकरण से, प्रकरण की विषय वस्तु के किसी एक भाग से और पिछली कक्षा के पाठ्यक्रम से। तो मित्रों प्रश्न नंबर 126 का जो आंसर है वो रहेगा प्रकरण की विषय वस्तु के किसी एक भाग से। तीसरा विकल्प सही रहेगा साथियों, क्योंकि निदान एक साथ सारे सब्जेक्ट का थोड़ी किया जाएगा, तो तीसरा विकल्प सही है प्रश्न 126 में।
नेक्स्ट प्रश्न नंबर 127, निरीक्षित अध्ययन विधि को किसने प्रस्तुत किया? किलपेट्रिक, मॉरिसन, स्किनर और फ्रायड। तो मित्रों निरीक्षित, निरीक्षित अध्ययन विधि को किसने दिया है, आपका ये क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर है साथियों निरीक्षण अध्ययन विधि को किलपेट्रिक के द्वारा दिया गया। प्रथम विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न 127 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 128 देखेंगे। आपके 128वां क्वेश्चन क्या है मित्रों, देख लेते हैं इसको भी कि छात्र को विभिन्न रेखा गणितीय आकृतियां देखकर उनमें से त्रिभुजाकार आकृतियां अलग करवाई गई। इसका उद्देश्य होता है अनुप्रयोगात्मक, अवबोधात्मक, ज्ञानात्मक और उपयुक्त सभी। तो मैं आपसे कई बार कह चुका हूं कि जब जहां कहीं भी उद्देश्य से संबंधित कोई बात आए और वहां पर अलग करवाना, तुलना करना, वर्गीकरण करना, अंतर करना ऐसा आ जाए तो वहां पर आपके अवबोध ही राइट होता है। दूसरा विकल्प सही है साथियों 128वें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 129 मित्रों 129वां क्वेश्चन है, योजना एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है जिसे मन लगाकर सामाजिक वातावरण में पूरा किया जाता है। गणित शिक्षण में योजना विधि की उक्त परिभाषा किसने दी है? Kilpatrick, Thorndike, Crow and Crow और स्किनर। तो साथियों उपरोक्त परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? आपके स्किनर के द्वारा दी गई है। सॉरी, स्किनर क्या, किलपेट्रिक के द्वारा उपरोक्त परिभाषा दी गई है। आपका प्रथम विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 129 में। ये थोड़ा स्किनर थोड़ा बोलने में मिस्टेक हो गई थी। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 130 देखेंगे मित्रों। वापिस 130वां क्वेश्चन आपके सवाल का है जो मैं नहीं करा रहा हूं, क्योंकि देखिए आपको पीडीएफ दी जा रही है इसलिए मैं सवाल नहीं करा रहा हूं, तो पीडीएफ में आंसर भी है, आप वहां पर से आसानी से चेक कर सकते हो। प्रश्न 131 देखेंगे साथियों, 131वां क्वेश्चन है, पृथ्वी पर आपतन का अधिकतम ऋतुनिष्ठ विप्रयास निम्न में से किस अक्षांशीय कटिबंध से है? विषुवतीय, उष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण और ध्रुवीय। तो साथियों प्रश्न 131 में आपका सही आंसर है चौथा विकल्प ध्रुवीय। देखिए पृथ्वी पर आपतन का अधिकतम जो ऋतुनिष्ठ विप्रयास है ये सबसे ज्यादा अक्षांशीय कटिबंध में है। चौथा विकल्प सही है साथियों 131वें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 132, रेशम तंतु राम, पिंच, नाक और निखर निर्मित होते हैं फाइब्रिन से, इलास्टिक से, केरेटिन से और कोलेजन से। तो साथियों राइट आंसर बताना है आपको, इन जो वस्तुएं ये है इनका निर्माण किससे होता है।
मित्रों राइट आंसर है किरेटिन से इनका निर्माण किया जाता है। किनसे किया जाता है? किरेटिन से इनका निर्माण किया जाता है। अतः आपका तीसरा विकल्प इसमें सही है। प्रश्न है 132 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 133, लड़ाकू विमान अधिक ऊंचाई पर क्यों उड़ते हैं? ये पढ़ते नहीं है, उड़ते हैं ये, है ना, उड़ते हैं। क्यों उड़ते हैं? चिड़ियों से बचने के लिए, ध्वनि बाधा पार करने के लिए, गुरुत्वाकर्षण बल से मुक्त होने के लिए और रडार द्वारा पकड़े जाने से बचने के लिए। तो साथियों 133 में सही आंसर बताना है। मित्रों इसका राइट आंसर है आपका दूसरा विकल्प, ध्वनि बाधा पार करने के लिए। ये जो लड़ाकू विमान है जैसे राफेल है, ये ऐसे विमान अधिक ऊंचाई पर उड़ते हैं। तो दूसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न 133 में। अगला प्रश्न नंबर 134 देखेंगे। 134वां क्वेश्चन है, मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह है परितारिका, कॉर्निया, रिटर्न, बायां दृष्टिपटल और पुतली। तो साथियों मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है उसको कहा जाता है रिटर्न या दृष्टिपटल। तीसरा विकल्प सही है साथियों। कौन सा विकल्प सही है? तीसरा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 135 पे आते हैं साथियों। 135वां क्वेश्चन आपके हैं, श्वेत प्रकाश का घटकों में विभाजन किसके कारण होता है? संचरण, परिक्षेपण, परावर्तन और अपवर्तन। तो साथियों जो श्वेत प्रकाश होता है इसका घटकों में विभाजन किसके कारण होता है? प्रश्न 135 में राइट आंसर है परिक्षेपण के कारण। किसके कारण होता है? परिक्षेपण के कारण। दूसरा विकल्प आपका सही रहेगा 135वें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 136, 136वां क्वेश्चन है साथियों। देखिए तापमान को बढ़ने पर गैस का दाब बढ़ जाता है। तापमान बढ़ता है तो गैस का दाब भी बढ़ जाता है, क्योंकि उच्चतर तापमान पर गैस अणु एक दूसरे को और अधिक प्रतिकर्षित करते हैं। गैस अणुओं को स्थिति ऊर्जा उच्चतर होती है, गैस अणुओं की गतिज ऊर्जा उच्चतर होती है और गैस अणु एक दूसरे को और ज़्यादा आकर्षित करते हैं। तो साथियों देखिए जब तापमान बढ़ता है तो गैस का दाब भी बढ़ता है, क्योंकि उच्च तापमान पर क्या होता है, आपको राइट आंसर बताना है इसका। मित्रों राइट आंसर है क्योंकि उच्च तापमान पर गैस अणुओं की गतिज ऊर्जाएं उच्चतर होती है। तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न 136 में। मैं वापस कह रहा हूँ, दोहरा रहा हूँ, किसी प्रश्न पर कम कंफ्यूज हो तो जरूर बता कर जाए। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 137 आता है साथियों, विज्ञान शिक्षण की वह विधि जो पुनर्बलन सिद्धांत पर आधारित है। तो पुनर्बलन सिद्धांत पर कौन सी विधि आधारित है साथियों? बिल्कुल अभिकर्मित अनुदेशन, पर्यटन, व्याख्यान और अधिविन्यास। तो किसमें पुनर्बलन दिया जाता है? अभिकर्मित अनुदेशन विधि में, जिसके जनक कौन है? B F Skinner. प्रथम विकल्प सही है साथियों इसमें प्रश्न नंबर 137 में। अगला प्रश्न नंबर 138 है। देखिए 138वां क्वेश्चन है आपके मित्रों, अच्छी तरह से इसको आप समझिए क्वेश्चन को। प्रश्न नंबर 138, भौतिक एवं जैविक पर्यावरण के अध्यापन हेतु अन्वेषण विधि का उपयोग सर्वप्रथम किसने किया था? आर्मस्ट्रॉन्ग, किलपैट्रिक, जॉन डीवी और मॉन्टेसरी। तो अन्वेषण मतलब खोज विधि की यहाँ पर बात की जा रही है साथियों, और इसका प्रयोग सबसे पहले करने वाले थे आर्मस्ट्रॉन्ग, एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग। प्रथम विकल्प सही है साथियों इसमें प्रश्न नंबर 138 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उनचालीस देखेंगे। विज्ञान शिक्षण के क्रियात्मक पक्ष का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? हर्बर्ट, आर्मस्ट्रॉन्ग, सिम्पसन और मसीहा। तो क्रियात्मक पक्ष की यहाँ पर बात की जा रही है साथियों। देखिए क्रियात्मक पक्ष का वर्गीकरण प्रस्तुत करने वाले थे आपके सिम्पसन। तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न एक सौ उनचालीस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 140, 140 है साथियों। अच्छी तरह से 140वें क्वेश्चन को आपको देखना है और इसका आंसर देना है। पर्यावरण वह सब कुछ है जो किसी व्यक्ति को चारों ओर से घेरे हुए है, वह उस पर सीधा प्रभाव डालता है। यह परिभाषा किस विद्वान ने दी है? निम्बर्ट इसका सही आंसर रहेगा। मित्रों देखिए उपरोक्त परिभाषा किसकी है? निम्बर्ट की है। तो प्रथम विकल्प सही है प्रश्न 140 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 141, विज्ञान शिक्षण के अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जनक है। मैंने आपको अभी बताया था अभिकर्मित अनुदेशन विधि के जन्मदाता कौन है साथियों? B F Skinner. दूसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 141 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 142, जादू की या मैजिक लालटेन में प्रयुक्त होती है पारदर्शी स्लाइड, नमूने, चित्र और अपारदर्शी स्लाइड। तो मित्रों जो जादू की लालटेन या मैजिक लालटेन होती है इसमें आपके पारदर्शी स्लाइड यूज की जाती है। क्या यूज की जाती है? पारदर्शी स्लाइड। प्रथम विकल्प सही है मित्रों एक सौ बयालीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ तियालीस, एक सौ तियालीसवां क्वेश्चन है साथियों, किसी भी देश का पाठ्यक्रम उस देश की किसके अनुसार निश्चित होता है? नीति एवं विचारधारा, दृष्टिकोण, सामाजिक निर्माण और परंपराओं। साथियों जो किसी भी देश का जो पाठ्यक्रम है वो उस देश की जो नीति है और जो विचारधारा है उसके आधार पर निर्धारित होता है। प्रथम विकल्प सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 144, निम्न में से किससे ध्वनि नहीं गुजर सकती है? जल, स्टील, वायु और वैक्यूम। तो देखिए जल से भी ध्वनि गुजर जाती है, स्टील से गुजरती है, वायु से गुजरती है, लेकिन वैक्यूम से ध्वनि नहीं गुजर सकती है। इसलिए आपका चौथा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 144 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 145, ध्वनि तीव्र गति से चलती है, जल की अपेक्षा शुष्क वायु में जल है ये ना, लोहे की अपेक्षा लड़ लकड़ी में, लड़की क्या लकड़ी में है ना, थोड़ा बोलने में ये यहाँ पर एक विकार आ गया है, कौन सा विकार था जरूर बता कर जाइए। वायु की अपेक्षा लोहे में और जल की अपेक्षा हाइड्रोजन में। तो साथियों ध्वनि जो है वो तीव्र गति से कहाँ चलती है? एक सौ पैंतालीसवें क्वेश्चन में साथियों राइट आंसर बताना है आपको।
राइट आंसर है साथियों वायु की अपेक्षा लोहे में। तीसरा विकल्प आपका सही है साथियों प्रश्न 145 में। देखिए लोहे में बहुत ही तीव्र गति से ध्वनि का संचरण होता है। तीसरा विकल्प सही है 145वें में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 146, सितारे का रंग क्या दर्शाता है? तापमान, पृथ्वी की दूरी, सूर्य से दूरी और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो सितारे का जो रंग है, तारा जिसको अपन कहते हैं, रात में जो दिखाई देते हैं तारे, इनका रंग क्या दर्शाता है? इसका राइट आंसर है साथियों तापमान दर्शाता है। क्या दर्शाता है इनका कलर? तापमान, तो कि कितना तापमान वहां पर है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस देखेंगे मित्रों। एक सौ सैंतालीसवां क्वेश्चन वापस आपके यहाँ पर सवाल है, तो एक सौ अड़तालीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न पत्र की सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है। प्रश्न पत्र निर्धारित पाठ्यक्रम के अंदर से पूछे जाए, वस्तुनिष्ठ हो, संश्लिष्ट हो और सरल हो। तो साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है कि जो निर्धारित सिलेबस है उसके अंदर से आपसे प्रश्न पूछे जाए, क्योंकि बाहर से प्रश्न पूछने में तो दिक्कत हो जाती है। जैसे रीट का पेपर है और फर्स्ट ग्रेड के क्वेश्चन पूछ ले तो, तो बिल्कुल काम ही खत्म हो जाएगा सारा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उनपचास देखेंगे साथियों। एक सौ उनपचासवां क्वेश्चन है, एक उत्तम पुस्तक शिक्षकों की शिक्षक होती है, यह कथन किसका है? साथियों बहुत ही शानदार कथन है, डॉक्टर त्रिग का ये कथन है। आपका तीसरा विकल्प सही है एक सौ उनचासवें क्वेश्चन में। और आज का अंतिम और एक सौ पचासवां क्वेश्चन देखेंगे साथियों। उपलब्धि परीक्षण का अंतिम पद है परीक्षण का मूल्यांकन, परीक्षण का प्रशासन, परीक्षण की तैयारी और परीक्षण का अंकन। तो उपलब्धि परीक्षण का अंतिम पद होता है परीक्षण का मूल्यांकन करना। प्रथम विकल्प सही है साथियों प्रश्न 150 में। तो ये आज के 150 क्वेश्चन थे, जरूर कमेंट करके जाए कैसा लगा टेस्ट पेपर, और जिन प्रश्नों पर डाउट हो उनकी प्रश्न संख्या जरूर लिखे जाए साथियों। मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूले, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।